आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आप यूज़ करते हैं कोई सैमसंग का फ़ोन और यहाँ पर अगर आपके फ़ोन की फ्लैश लाइट यानी कि टॉर्च वर्क नहीं कर रही है, यानी कि काम नहीं कर रही है, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करना है। यहाँ पर आप सेटिंग्स को ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए और नीचे स्क्रॉल करने पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा सॉफ्टवेयर अपडेट, इस पर आप क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद आपको चेक करना है अगर आपके फ़ोन में कोई अपडेट आया है तो कोई अपडेट आया होगा तो आपको अपने फ़ोन को अपडेट करना है और अपडेट आया है तो कर लीजिए, लेकिन अगर अपडेट नहीं आया होगा तो बैक आ जाइए। और उसके बाद आपको सेटिंग्स में ही नीचे एक ऑप्शन मिलेगा जनरल मैनेजमेंट, इस ऑप्शन पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करने पर एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट। यहाँ पर आप देख सकते हैं रीसेट के ऑप्शन पर क्लिक करिए। रीसेट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने तीन ऑप्शन आएंगे, एक आएगा reset all settings, reset network settings और एक ऑप्शन आएगा रीसेट एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स। तो आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद रीसेट सेटिंग्स पर क्लिक करिए और उसके बाद अपने फ़ोन का लॉक एंटर करिए। लॉक एंटर करने के बाद अगर ओके करने को कहता है यानी कि फिर से कंफर्म करने के लिए कहेगा तो रीसेट सेटिंग्स कर दीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये करने से कोई आपका डेटा डिलीट नहीं होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है ये आपका डिलीट नहीं होगा। Security settings, language settings, account, personal data settings for downloaded apps. तो यहाँ पर ओनली आपके फ़ोन की सेटिंग्स रीसेट होगी, ये करने से कोई डेटा आपका डिलीट नहीं होगा। तो जैसे आपके फ़ोन की एकदम नई सेटिंग्स होती है डिफ़ॉल्ट वो सेट हो जाएगी, बट कोई डेटा डिलीट नहीं होगा। तो रीसेट सेटिंग्स करने के बाद अब अपने फ़ोन को आपको रीस्टार्ट करना होगा, यानी कि बंद करके चालू करिए और अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करने के बाद आप चेक कर सकते हैं आपके फ़ोन की फ्लैश लाइट वर्क करने लग जाएगी और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरह से इस प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।